मॉर्णिंग स्टुडेंट्स और वेलकम टू राधारानी फ्रियोईशन देखो बेड़ा वर्चिन नमबर 28 और मैथमेटिस क्लास 10 वह आप देखो बेड़ा क्या दे रखा है इसमें आपको सेक्शन फॉर्मुला और मीड़ पॉर्मुला पहले मैंने आपको समझाया यह सेक् दूसरा जो एक फॉर्मुला होता है यह मीड़ पॉर्मुला मतला अगर कोई पॉर्मुला के मीड़ पॉर्में है तो एक्सוסक्त ε zy wider होता है एक्ससी लाइक चलिए। दे रखा है आपको क्या दे रखा है वीड़ा एक eyes a b c d परङो गराम अब बेड़ाक्स आ अर वर्टेक्स direction और थीकी है बड़ा फाय्ड वेले यूथ पी तो मैं आपको ad एकजम्ब ले वो समझाता हूं, एकजम्ब नमबर वान, चारो पॉइंट्स बेड़ा आपको दे रखा है, चारो पॉइंट्स A, B, C and D, और A बेड़ा मेरा कितना दे रखा है, A दे रखा है, 7, 2, और B कितना दे रखा है, 8, 3, और C कितना दे रखा है बेड़ा मेरा, 9, 4, और इने प्रलोग्राम दा डाइगोनाल बैसेट इच अधर इसका मदला आप दोनों को बैसेट करेंगे एक ही पॉइंट पे यह मैंने ओ कर दिया Ce का मीड़ी पॉइंट जो होगा bd का मीड़ी पॉइंट ओई होगा तो मैं लिखूंगा एक लाइन एगजाम्बॉल में है The midpoint of Ce equal to the midpoint of the midpoint of bd तो Ce का midpoint निकालने के लिए क्या होगा बढ़ा ना X equal to X1 plus X2 by 2 फिर y1 प्लस y2 y1 प्लस y2 by 2 equal to क्या हो जाएगा x1 प्लस x2 by 2 p प्लस 8 by 2 then 3 प्लस 3 by 2 मलब hc का मैंने midpoint निकाल दिया bd का midpoint मैंने निकाल दिया अब आपका क्या हो गया बड़ा देखो इसके साथ मैंने इसको equal करनी है और इसके साथ मुझे इसको equal करनी है तो अगर equal करूँगा तो 2,2 कट गया बच्चा कितना है बड़ा p प्लस 8 equal to 16 p equal to 16 minus 8 equal to 8 दूसरा इसमें देखो बड़ा दूसरा तो करना नहीं है क्योंकि यह 6 by 2,3 और यह भी 6 by 2,3 यह हो गया तो p का जो value आया बड़ा आपका 8 आ गया तो ऐसे आपका example number 1 है example number 2 आप देख सकते हो to find the coordinates of the line segment which divide the line segment into 3 equal parts तो 3 equal parts की सवाल हम करेंगे इसलिए नहीं समझा रहा हूं question number 2 और आते हैं question number 3 के लिए question number 3 में हम लोग क्या कर रहे है circle दे रखा है 2 end point दे रखा है center of the circle center के लिए दोनों का mid point अगर एक circle का 2 end point दे रखा है एक इस तरफ दे रखा है इस तरफ दे रखा है पुछे का center पता है sorry center क्या करता है the mid point of AB किसी भी किसी भी diameter का mid point center होता है diameter find out करो distance formula लगा दोगे radius point out करो diameter by 2 ऐसे में आपको तीनों जो question आपको दे रखा है आप बड़े प्यार से हो जाएगा अभी हम आते हैं बेडा please try yourself आपने आप try करना है मैं आपको बदायता हूं बेडा question क्या है question number one तो आप अच्छे दरह से देखो चुकि कल Sunday बेडा वर्षिट नहीं आया पूरे पूरे नोट आउट ना करें बेडा और आपको नीचे लिंक भेज दिया जाएगा उससे आप पूरे चाप्टर को भी समझ सकते हैं प्रयास किजिए आपने आप करने का A, B, C, D चारो पटेक्स आपको दे रखा है एक दरकाए 0-0 बिलकुल यह रॉप फिकर बनाया जा रहा है क्योंकि 3-0 सार यहां कैसे हो गया वो अलग चीजिए रॉप फिकर है C हो गया आपका 4-1 और D हो गया बेडा आपका 1-1 पहले डिस्टांस आप A, B का निकाल दो देखो, फर्मुला में एक बार लिखूँ लेकिन बार-बार आपको लिखना पड़ेगा सभी में X2-X1 का होल स्क्वार प्लस Y2-Y1 का होल स्क्वार का स्क्वार रूट यह मेरा X1, Y1, X2, Y2 तो यहां पे तो कुछ है यह नहीं तो मैं क्या करूँगा 3 का स्क्वार का स्क्वार रूट तो 9 का स्क्वार रूट हो गया 3 तो आपका यहां पे हो गया 3 यूनिट उसके बाद मैं 20 निकाल दूँ बेटा बिलकुल सेम फर्मुला यह फर्मुला में लिखने रहा हूं बार-बार तो X2-X1 का होल स्क्वार प्लस Y2-Y1 का होल स्क्वार का स्क्वार रूट तो 1 प्लस 1 यह आपका हो गया रूट 2 यह भी आपका यूनिट हो गया अब आज़ाओ आपका CD X2-X1 का होल स्क्वार X1-Y1, X2-Y2 फिर Y2-Y1 का होल स्क्वार का स्क्वार रूट तो यह आपका 3 का स्क्वार 9 प्लस 0 तो 9 का स्क्वार रूट यह आपका हो गया 3 यूनिट अब आपका और देखिए आजाओ आपका DA आजाएगा तो आपका वही X2 माइनस X1 का स्क्वार और ओरिजिन से किसी पॉंट का जो दूरी है X2 प्लस Y2 का स्क्वार रूट तो 1 प्लस 1 का स्क्वार रूट इक्याल टू रूट 2 इतने में भी आपका हो सकता है जिस कोई भी क्वार्डेट राले जो अपोजिट साइड इक्वाल होगा उसे हम प्रेलोग्राम कहेंगे लेकिन फिर भी थोड़ा सा क्या करना है The midpoint of AC equal to the midpoint of BD निकाल लोगे और भी बढ़िया है क्या पता वो दोनों point मेंने दूर ऐसे, ऐसे, ऐसे और ऐसे बनाया वो भी दूरी समान होगा लेकिन वो प्रेलोग्राम नहीं होगा ऐसे में क्या करूँगा The midpoint of AC निकाल लेता हूँ क्योंकि आप वो पता है दोनों का जो डाइगोनाले उनका midpoint सेम होगा midpoint of AC निकालते हैं X1 plus X2 by 2 X1 plus X2 by 2 2 आया यह X के लिए हो गया यह X के लिए हुआ तो Y के लिए क्या होगा ना Y के लिए विलकुल वो X1 plus X2 by 2 यह आपका हो गया 1 by 2 एक तो हो गया यह हो गया तो क्या बचा इसके में यह हो गया पता है आपका 4 by 2 2 और हो गया 1 by 2 फीड देखो midpoint of the midpoint of the midpoint of BD midpoint BD का क्या होगा X1 plus X2 by 2 3 plus 1 by 2 हो गया बेटा और 0 plus 1 by 2 हो गया बिलकुल यह भी वही सेम आगया यह 2 का आगया 1 by 2 तो लास्ट लाइन आप क्या लिखेंगे ना opposite side side equal देखो लास्ट में यह तो फुरा step करना है उसके बाद आप क्या लिखना है ना AB equal to CD हो गया और BC equal to आपका AD हो गया BC equal to AD और आप क्या पतला गया and the midpoint of SE and the midpoint of SE equal to the midpoint of VD then you can say of VD so it is ABCD is a Paralogram पेड़ा हिंदी मिडियां भी समझ सकते हो पहले सब का दुरी निकालोगे SE का मध्यबिंदू midpoint मतला मध्यबिंदू निकालना BD का मध्यबिंदू निकालना और आप लिखोगे AB और CD बराबर हो गया BC और AD बराबर है SE का मध्यबिंदू बराबर में BD का मध्यबिंदू है इसलिए ABCDA का समानतर चत्रभुज है कोई दिकत नहीं मेत में हिंदी इंग्लिस कोई फरक नहीं होता बेड़ा आप इसको 1 काई लिखना 1 काई और तो कोई फरक नहीं है बेड़ा आप request करते हो बेड़ा मेत में कम press किजिए आप Hindi English तो आप इसको try किजिए नो डाउट कर ले लेकिए आप ले लो और आप कर लो बेड़ा चलिए हम है देखे बेड़ा question no.2 यू है गिवेन A & B A और B आपको दे रखा है 2-2 & 7-4 यह रो फिगर बनाया गया है फियर में तो two minus two कहा है गा और minus one four कहा है गा वो नहीं पता कर सकते हैं आप कर सकते हो लेकिन फिर grab बनाते बनाते रहे जाओगे अब क्या है ना आपको three समान भाग करना है वो दिरकाए क्या करना है ना dopamine करना है और त्रैसेक्शन करनी है या थीन समान एकवापकरनी है मैंने लेड किया लेड P and Q tricect the AB माना P और Q AB को समान तीन भाग कर रहा है अब क्या करना है P निकालने के लिए जो रेशियो होगा वो मेरा 1, रेशियो 2 क्योंकि वो 1 भागे और वो 2 भागे लेकिन जब मैं Q लिखूंगा तो रेशियो क्या होगा 2 रेशियो 1 बस वही चीज़ आपको ध्यान देना है कॉलिनेड अफ P के लिए मैंने निकाला क्या होगा यह मेरा X1, Y1, X2, Y2 यह तो मेरा सब के लिए fix है यह मेरा X1 और Y1 हो गया यह दूसरे मेरा हो गया X2 और Y2 यह मेरा हो गया M1 और यह मेरा हो गया divided by M1 प्लस M2 M1 एक, M2 दो और यह M1, X2 यह फर्मुला लिखा है वेड़ा आप देख सकते हो यह X का आगया कितना है ना माइनोस वान और Y का आगया 0 तो कोडिनेट अफ P हो गया माइनोस वान और 0 और कोडिनेट अफ 2 निकालोगे M1 मेरा 2 हो जाएगा M2 मेरा 1 हो जाएगा X1, Y1, X2, Y2 वही से में फर्मुला इसका भी लगा हो आपका माइनोस 2 और 2 तो वेड़ा यहां लिखोगे Q का निड़दे सांख यहां लिखोगे P का निड़दे सांख और यहां जो लिखा है हिंदी में P, AB को एक रेशियो 2 में विभाजीत करता है और Q, AB को 2 रेशियो 1 में विभाजीत करती है तो वह आप लिखोगे हिंदी में यहां हो गया question number 2 अब आते है question number 3 के लिए एक circle का एक diameter का 2 end point दे रखा है diameter हमेशा center से होकर गुजरती है ठीक है ऐसे में AB हो गया 10 AB square हो गया 10 का square AB square 10 का square दोनों दरप से square करा देखो बच्चे पिछली विडियो में पुछे थे सार जी यह square root आपने आप कैसे हट गया square root का square में square root हट जाता है 10 का square 100 हो गया square root और sorry बेट square root और square दोनों हट गया अब आपका आगया 1-4-3 का square 9 0-P, P का square P square यह plus ताउसरा के minus हो गया 100 में से 9 जाएगा 91 square हटा इदर square root plus minus 91 का square root फिर O is the midpoint of AB तो P मिल गया square root में plus minus 91 O निकालने के लिए O is the midpoint of AB because O is the center इसलिए 4 plus 1 by 2 5 by 2 हो गया और Y के लिए P plus 0 by 2 P का value जो जोड़ दिया by 2 plus minus root 91 by 2 तो मेरा center जो हुआ 5 by 2 और plus minus root 91 by 2 उसके निचे बेड़ा आपको इसके भेजा जा रहा है लिंक भेजा जा रहा है उसके साथ साथ आपको और भी इस चप्टर की जो आपको भेजा जा रहा है तो जरूर आप समझ के उसे करना लाइक, सस्क्राइब, कमेंट जरूर करो बेड़ा और जरूर आप लोग इसको समझ के करो बाई बेड़ा, take care बेड़ा